यहाँ पे वर्ड टाइप सेटिंग करके उन्होंने एक फीचर डाल दिया, ये देखिए होम टैब के अंदर, जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपको नहीं मिलेगा। वी लुकअप फॉर्मूला यहाँ पे आपको मिलेगा, इंडेक्स एंड मैच मिलेगा। Look at here guys, as it is सब कुछ आपको यहाँ पे टूल टिप वगैरह मिल जाएगा। Write a social media post about Indian culture and आपको यहाँ पे मिल रहा है एक सोशल मीडिया पोस्ट। अगर आपको लगता है कि यार ये नहीं अच्छा तो रीराइट बटन पे क्लिक करो, वो फिर से सोचेगा आपके लिए और कुछ अलग लिख के देगा इस बार, राइट। दोस्तों एक मिनट दोस्तों, परेशान अन्ना का कॉल आ रहा है, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है उनकी। हाँ बोलिए अन्ना, क्या हुआ? अयो अन्ना सतीश जी, thank you जो तुमने फ़ोन उठाया। मैंने मेरे कंप्यूटर में Microsoft Office इंस्टॉल किया, अब मैं वर्ड ओपन कर रहा है तो प्रोडक्ट की पूछ रहा है, एक्सेल ओपन कर रहा है तो प्रोडक्ट की पूछ रहा है, यहाँ तक मैंने पावर पॉइंट भी ओपन करके देखा उसमें भी प्रोडक्ट की पूछ रहा है। अब मैं क्या करेगा? अरे अन्ना, Microsoft Office जो होता है ना वो पेड होता है और उसके लिए आपको Microsoft Office खरीदना पड़ेगा तब वो चलेगा। लेकिन don't worry, मैं आपको एक सोल्यूशन बताने वाला हूँ। आप फ़ोन रखो, मैं ये आपका प्रॉब्लम नहीं, ये सबका प्रॉब्लम मैं सबको बता देता हूँ। कॉल रख दीजिए। जी हाँ दोस्तों, Microsoft Office अन्ना ने इंस्टॉल किया है अपने सिस्टम के अंदर और उनको प्रोडक्ट की पूछ रहा है। और ये आपके साथ भी हुआ होगा कि भाई वर्ड ओपन करे प्रोडक्ट की आ रहा है, एक्सेल ओपन करे प्रोडक्ट की आ रहा है, पावर पॉइंट ओपन करे प्रोडक्ट की आ रहा है, क्योंकि वो पेड है। और अगर आप Microsoft Office खरीदना नहीं चाहते तो फ्री वाला Microsoft Office का अल्टरनेट सॉफ्टवेयर आपको जानना है तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, WPS Office जो कि बिल्कुल Microsoft Office के अंदर जो वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट है, वैसे WPS Office में डॉक्यूमेंट, स्प्रेडशीट एंड प्रेजेंटेशन होता है। इवन पीडीएफ भी आपको WPS Office मिलता है। तो अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो कि भाई ये फ्री सॉफ्टवेयर अपने कंप्यूटर में कैसे इंस्टॉल होगा और Microsoft Office के सारे फीचर्स हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जानते हैं कि भाई ये WPS Office हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड इंस्टॉल कैसे होगा फ्री में। तो उसके लिए करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, उस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने ये वेबसाइट ओपन होगी जहाँ पे फ्री डाउनलोड बटन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करते ही यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में आपको ये WPS Office installation download हो जाएगा और इसके ऊपर क्लिक करके आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल करना है। इंस्टॉलेशन बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे कोई ज़्यादा लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं, नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल कीजिए। So once you install properly WPS Office तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, राइट। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट दिखाई दे रहा है, स्प्रेडशीट दिखाई दे रहा है, प्रेजेंटेशन दिखाई दे रहा है और यहाँ पे रिसेंटली आपने जिन जिन फाइल पे काम किया वो भी दिखाई दे रहा है। तो मैं यहाँ पे यूजुअली जिन फाइल पे काम कर रहा हूँ वो यहाँ पे रिसेंट फाइल दिखाई दे रही है। साथ ही में यहाँ पे आपको पीडीएफ भी मिल रहा है। तो document, spreadsheet, presentation and PDF, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रहता है वैसे यहाँ पे डॉक्यूमेंट है, एक्सेल है उसके लिए यहाँ पे स्प्रेडशीट्स प्रोग्राम है और पावर पॉइंट के लिए यहाँ पे प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है और पीडीएफ यहाँ पे एडिशनल प्रोग्राम भी आपको साथ में मिल रहा है।
तो ढेर सारी चीज़ें इसमें होने वाली है। एक बार इसका इंटरफेस हम समझ लेते हैं। यहाँ पे और भी ढेर सारे टूल्स आपको मिलते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट के बारे में जानते हैं। अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट एडिट करना है तो इस डॉक्यूमेंट पे क्लिक कीजिए। तो जैसे आप डॉक्यूमेंट पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पे ऑल टेम्पलेट्स लोड होंगे। इसमें ढेर सारे टेम्पलेट्स आपको मिल जाते हैं गाइस, रेडीमेड टेम्पलेट। देखिए यहाँ पे इतने सारे टेम्पलेट्स है, जैसे आप आपका रिज्यूमे बनाना चाहते हो तो रेडीमेड रिज्यूमे टेम्पलेट आपको मिलेंगे। इन्विटेशन लेटर बनाना चाहते हो तो उसके लिए रेडीमेड इन्विटेशन लेटर, पोस्टर बनाना है, वर्क के लिए कोई है तो यहाँ पे मोर टेम्पलेट्स पे क्लिक करके और भी टेम्पलेट्स आप यहाँ पे लोड कर सकते हैं। तो ढेर सारे फ्री टेम्पलेट्स यहाँ पे मिलते हैं। Look at here guys, popular recommendation, Diwali presentation, business, medical, plan and summary, lot of templates guys. तो इन टेम्पलेट की मदद से आप डायरेक्टली आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट बना सकते हैं इजीली, राइट। तो बहुत सारे टेम्पलेट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे जो कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर इतने सारे टेम्पलेट नहीं रहते, राइट। सेकेंड, मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे। फिलहाल तो फिलहाल मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले रहा हूँ ताकि मैं इसमें कुछ आपको फीचर्स दिखा पाऊँ। जैसे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड अगर यूज करते हैं वैसे ही कुछ यहाँ पे आपको मिलने वाले सारे options. Compare to Microsoft Word में यहाँ पे ढेर सारे और भी एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपको मिलते हैं। यहाँ पे आपको home tab, insert, page layout, reference, review, view, section, tools, अलग अलग यहाँ पे आपको टैब मिल रहे हैं। और यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन के अंदर आपको एआई फीचर भी मिलने वाला है। जी हाँ, उन्होंने अभी डॉक्यूमेंट और पीडीएफ के लिए बेसिकली एआई फीचर अभी ऐड किया है, इन्वेंट कर दिया है। अब स्प्रेडशीट्स और प्रेजेंटेशन प्रोग्राम के लिए एआई फीचर जल्दी वो लॉन्च करने वाले हैं। जैसे आपने सुना होगा ना माइक्रोसॉफ्ट का को पायलट लॉन्च होने वाला है, वैसे ही यहाँ पे भी एआई फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। सो यहाँ पे डॉक्यूमेंट के अंदर एआई फीचर्स क्या है वो मैं आपको जरूर यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। इसके लिए मैं यहाँ पे एक फाइल ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ कंटेंट टाइप की हुई फाइल ओपन की जिसमें कुछ कंटेंट है, राइट। इस कंटेंट को मुझे रीअरेंज करना है तो मैं आपको इसका एआई फीचर दिखा रहा हूँ। होम टैब में यहाँ पे वर्ड टाइप सेटिंग करके उन्होंने एक फीचर डाल दिया। ये देखिए होम टैब के अंदर, जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपको नहीं मिलेगा, राइट। यहाँ पे आप क्लिक करते ही इस पैराग्राफ को रीअरेंज करना है आपको, तो बस एक क्लिक से आप कर सकते हैं। ये देखिए रीअरेंज बटन पे आप क्लिक कीजिए, रीअरेंज पैराग्राफ, राइट। तो यहाँ पे प्रॉपरली पैराग्राफ रीअरेंज हो रहा है, दिखाई दे रहा है आपको। जो पहले था अलग अलग है ना, मुझे यहाँ पे अलग अलग डैश पॉइंट के हिसाब से दिया था, मुझे उसके हिसाब से नहीं पैराग्राफ चाहिए, तो ऑटोमेटिकली उसने रीअरेंज कर दिया। बीच का जो हाइपन था वो हटा के पूरा पैराग्राफ यहाँ पे उसने अरेंज कर दिया। नॉट जस्ट दैट गाइज, यहाँ पे वर्ड टाइप सेटिंग में जाइए और यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन मुझे लगा है, ये बैच डिलीट। यहाँ पे बहुत सारे और भी ऑप्शन है, लेकिन मैं अभी एग्जांपल के तौर पे एक और ऑप्शन आपको दिखा रहा हूँ। बैच डिलीट में जाइए। जैसे आपको लगता है कि भाई इसमें से स्पेस डिलीट करना है पूरा का पूरा या एम्प्टी पैराग्राफ्स हटा देने, सो जाकर यहाँ पे एम्प्टी पैराग्राफ पे क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे जितने भी पैराग्राफ थे वो रिमूव हो जाएंगे। वैसे अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में करने जाओगे तो एक एक पैराग्राफ के आगे जाओ, फिर वहाँ पे बैक स्पेस दो, बहुत सारा टाइम लगता है, राइट। सो एम्प्टी पैराग्राफ करना है या स्पेस रिमूव करना है, बहुत सारी चीज़ें। बैच डिलीट है ना, बैच डिलीट स्पेस एक साथ ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्पेस रहता है, एक्स्ट्रा स्पेस अगर कहीं पे है आपकी डॉक्यूमेंट में तो वो हट जाएगा। इवन ब्लैंक पेजेस ज़्यादा है तो वो भी यहाँ पे आप हटा सकते हैं। तो ऐसी ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे आ रहे हैं। इवन आप डिलीट टेक्स्ट फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। ये देखिए जहाँ पे भी बोल्ड है वो सभी के सभी एक साथ डिलीट हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके रखा है and I make it bold, and this one is bold. तो अभी मुझे क्या करना है, बोल्ड ये फॉर्मेटिंग हटानी है, तो बोल्ड पे मैं चेक करूंगा डिलीट सेलेक्टेड फॉर्मेट, तो जहां जहां कंफर्म डिलीटेशन, देखिए जहां जहां बोल्ड रहेगा वो सब हट जाएगा, राइट। मैंने आपको बस एग्जांपल बताया, but you can try these all settings like hyperlink हटाना है तो ये बैच डिलीट काफी इंटरेस्टिंग ऑप्शन मुझे लगा, फॉर्मेटिंग हटाने के लिए हो गया, स्पेस हटाने के लिए हो गया, ऐसी ढेर सारी चीजें आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये बैच डिलीट जरूर ट्राई कीजिए फ्रॉम डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन। तो ये डब्ल्यूपीएस का डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन है जिसमें आपको टूल सेक्शन भी मिल रहा है। यहाँ पे टूल सेक्शंस के अंदर भी कुछ इंटरेस्टिंग चीजें आपको यहाँ पे मिलेगी, जैसे एक्सपोर्ट टू पीडीएफ है, एक्सपोर्ट टू पिक्चर भी आप कर सकते हैं जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अवेलेबल नहीं रहता है। इस पर्टिकुलर पेज को आप पिक्चर में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Even OCR optical character recognition, यहाँ पे आप ये फीचर पीडीएफ में भी अवेलेबल है, जैसे कोई भी इमेज का ओसीआर रीड करके आप कैरेक्टर आप अपने वर्ड में ले सकते हैं। सो पिक्चर टू वर्ड भी होता है, पीडीएफ टू वर्ड भी हो जाता है, यहाँ पे स्प्लिट एंड मर्ज भी है, ऐसे ढेर सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे भी दिखाई दे रहे हैं। Even there is one more option, batch rename files, ये भी मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा। मैं क्लिक करता हूँ बैच रीनेम पे, तो जब मैंने बैच रीनेम पे क्लिक किया तो यहाँ पे रिप्लेस टेक्स्ट आ रहा है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे कुछ फाइल ऐड कर देता हूँ, ऐड फाइल्स, और मैं मेरे डॉक्यूमेंट फोल्डर से कुछ वर्ड फाइल यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है word practice file one two three, ये फाइल मैं ऐड कर रहा हूँ और इन तीनों फाइल को मुझे रीनेम करना है। ये वर्ड प्रैक्टिस फाइल की जगह यहाँ पे मुझे मेरे कोई वेबसाइट का नाम देना है, मेरे कंपनी का नाम देना है, डोमेन नाम देना है, जो भी नाम देना है आप यहाँ पे दे सकते हैं। करना क्या है, फाइंड आउट में यहाँ पे नाम टाइप कर देना है। जैसे वर्ड प्रैक्टिस फाइल जो है उसकी जगह क्या चाहिए आपको, सो वर्ड प्रैक्टिस की जगह या वर्ड की जगह ही चाहिए मुझे, वर्ड की जगह यहाँ पे मुझे चाहिए डॉक्यूमेंट, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की जगह मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट यूज़ कर रहा हूँ डब्ल्यूपीएस का, तो वर्ड की जगह मुझे डॉक्यूमेंट चाहिए। तो मैंने यहाँ पे वर्ड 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 लिखा है, उसकी जगह मुझे डॉक्यूमेंट चाहिए और ऊपर मैं लिखूंगा फाइल का नाम, तो वर्ड यहाँ पे पूरा पूरा फाइल का नाम लिख दूंगा, वर्ड प्रैक्टिस फाइल। तो यहाँ पे वो दिखाई देगा कि भाई वर्ड प्रैक्टिस फाइल का उसने क्या किया है, डॉक्यूमेंट प्रैक्टिस फाइल, राइट। तो यहाँ पे वर्ड प्रैक्टिस फाइल का क्या कर रहा है वो, डॉक्यूमेंट प्रैक्टिस फाइल। वर्ड के आगे यहाँ पे स्पेस दीजिए, यहाँ पे डॉक्यूमेंट में भी स्पेस आएगा। तो फाइल का नाम क्या होगा, डॉक्यूमेंट प्रैक्टिस फाइल। यहाँ पे फाइंड आउट में वर्ड लिखा, उसकी जगह मुझे डॉक्यूमेंट चाहिए था, document practice file, right. Word से हम स्विच हो रहे हैं डॉक्यूमेंट में, डब्ल्यूपीएस डॉक्यूमेंट में, तो यहाँ पे इस तरह से मैंने रिप्लेस किया, रीनेम फाइल एक साथ ये रीनेम हो जाएगी। तो ऐसे ढेर सारे इंटरेस्टिंग ऑप्शन अभी मैंने आपको बताया। तो साथ में अभी डॉक्यूमेंट के बाद मैं आपको स्प्रेडशीट का यहाँ पे ओवरव्यू दिखाना चाहूंगा, इंटरफेस दिखाना चाहूंगा, कैसे काम कर सकते हैं स्प्रेडशीट के अंदर ये भी बताना चाहूंगा। यहाँ पे WPS Office पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे स्प्रेडशीट ऑप्शन दिखाई दे रहा है, राइट। सो स्प्रेडशीट ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करते हैं आपको एक्सेल का जो इंटरफेस मिलता है वही यहाँ पे मिलने वाला है। सबसे पहले तो आपको ढेर सारे टेम्पलेट्स मिलेंगे और रेडीमेड टेम्पलेट से यहाँ से आप डायरेक्टली काम कर सकते हैं, काम करना शुरू कर सकते हैं। जैसे आपको कैश फ्लोज मेंटेन करना है तो go and click on this template and you will able to access it directly, right. आपको कोई बनाने की जरूरत नहीं, मैं ब्लैंक पे क्लिक करके आपको ब्लैंक यहाँ पे वर्कबुक लेके दिखाता हूँ बेसिकली किस तरह से ये वर्कबुक आ रहा है, राइट। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है शीट आ रहा है, we can add multiple sheet by clicking on plus. Even there is the same options like home, insert वगैरह ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। And there is also smart tools option, smart tools option यहाँ पे दिखाई दे रहा है, राइट। ये स्किल कोच टूल्स, ये तो हमने डिजाइन किया हुआ एड इन से, वो जो हमारे एक्सेल में ऐड है वही यहाँ पे आ रहा है, राइट। फिलहाल यहाँ पे ये स्मार्ट टूल्स करके एक उन्होंने ऐड करके रखा है। And here it is same formula you will find out, same same structure, VLOOKUP formula यहाँ पे आपको मिलेगा, इंडेक्स एंड मैच मिलेगा। Look at here guys, as it is सब कुछ आपको यहाँ पे टूल टिप वगैरह मिल जाएगा। सो एक्सेल में जो काम आप करते हैं वही आप यहाँ पे स्प्रेडशीट के अंदर करोगे WPS Office के, right. And here it is smart tool में क्या ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे स्मार्ट टूल में आपका घंटों का काम मिनटों में नहीं सेकंड्स में करने के लिए ऑप्शन। जैसे एग्जांपल के लिए ले लो, फॉर्मेट में अगर आप जाओगे तो आपको अगर कोई नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है, टेक्स्ट को नंबर में कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट टेक्स्ट टू नंबर। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल ले लो, यहाँ पे आपने जो नंबर लिखा है लेकिन ये गलती से टेक्स्ट फॉर्मेट में आ चुका है, कई कबार आता ही है हमारे डेटा में, टेक्स्ट फॉर्मेट में आ गया तो ये लेफ्ट साइड में रहता है, तो ये टेक्स्ट फॉर्मेट में है तो फॉर्मेट में जाओ, कन्वर्ट टेक्स्ट टू नंबर, बस जितने भी नंबर एक साथ यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत आसान ऑप्शंस उन्होंने दिए हैं, राइट। मैनेज डुप्लीकेट भी ऑप्शन दिया है, highlight duplicate, fetch duplicate, highlight unique values, easily आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बनाऊं इन सभी ऑप्शंस के ऊपर, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिए कि भाई इनका हर एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन का आपको डिटेल वीडियो चाहिए, डॉक्यूमेंट का अलग डिटेल चाहिए, स्प्रेडशीट का अलग चाहिए, प्रेजेंटेशन का चाहिए, पीडीएफ का चाहिए। So I am going to create a detail video guys for this particular applications. WPS के ऊपर एक डिटेल वीडियो हो जाएगा। If you want a tutorial video on the WPS Office then let me know guys in the comment section, I will create a detail video on WPS each and every applications, like document हो गया, स्प्रेडशीट हो गया, प्रेजेंटेशन हो गया एंड पीडीएफ हो गया, सबके ऊपर। ओके, तो ये एक्सेल का ओवरव्यू था। एक्सेल में बहुत सारे टूल्स आपको मिलते हैं that I have shown you. And now let's go into the WPS Office again, और उसमें आपको प्रेजेंटेशन में दिखा रहा हूँ। प्रेजेंटेशन के इंटरफेस में देखिए, again you will get lot of templates जिसमें रेडीमेड इमेजेस अवेलेबल रहेंगे, रेडीमेड सारी चीजें अवेलेबल रहेगी setup. You can go and select any template, like मुझे ये टेम्पलेट चाहिए, यूज पे क्लिक कर दो। यहाँ पे देखिए free use, free to use, directly free to use पे क्लिक कीजिए। I am just telling you one example, मैंने अभी तक एक भी टेम्पलेट नहीं दिखाया था वर्ड एक्सेल में, तो यहाँ पे मैं टेम्पलेट दिखा रहा हूँ आपको। So now guys look at here, the template is loading right now and it's loaded. ओहो, ये देखिए काफी इंटरेस्टिंग टेम्पलेट है, सब कुछ रेडीमेड चीजें आपको मिल रही है, बस आप आपकी कंटेंट यहाँ पे ऐड कर दीजिएगा, कंटेंट, राइट। बहुत सारे अलग-अलग स्लाइड्स यहाँ पे आपको मिलेंगे और इन स्लाइड्स में बस आप अपनी कंपनी का नाम, अपनी कंपनी का लोगो, सारी चीजें ऐड कर सकते हैं। And these are the readymade template. Even you will have same options like PowerPoint, यहाँ पे देख सकते हैं आप पावर पॉइंट में जो ऑप्शंस रहते हैं वैसे यहाँ पे डब्ल्यूपीएस के प्रेजेंटेशन में होम है, इंसर्ट है, डिज़ाइन है, ट्रांजिशंस है, एनिमेशंस है। You can add different animations, you can apply transitions to lots of slide shows and all. Slide show में भी आपको सेटअप शो वगैरह रिव्यू मिल रहा है, व्यू मिल रहा है एंड टूल्स मिल रहा है। याद रखिए टूल्स में again you will get export to PDF, export to picture, video exporting भी यहाँ पे कर सकते हैं एंड ढेर सारे वो जो मैंने वर्ड में ऑप्शंस दिखाए थे वैसे यहाँ पे rename batch file again you will get here, right? So these are the options that they are providing guys. And one more application that is what PDF. यहाँ पे आप देख सकते हैं पीडीएफ, पीडीएफ में क्लिक कीजिए, ओपन पीडीएफ कर सकते हैं, create PDF from file, create blank PDF, PDF edit आप कर सकते हैं, ढेर सारे पीडीएफ को आप मर्ज कर सकते हैं मर्ज पीडीएफ ऑप्शन से, पीडीएफ कॉम्प्रेस कर सकते हैं, स्प्लिट पीडीएफ कर सकते हैं। हालांकि इनमें से कुछ ऑप्शंस पेड फीचर्स में अवेलेबल है, लेकिन बहुत सारे फ्री फीचर्स में भी इन्होंने ऑलरेडी अवेलेबल करके दिए हैं। So PDF to Word, Excel, PDF to picture वगैरह करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। अदर यूजफुल फीचर्स भी उन्होंने दिए हैं ढेर सारे, so you can read it now. And मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ, पीडीएफ एडिट करना है मुझे, पीडीएफ एडिट पे मैं क्लिक करता हूँ and I am selecting one PDF. यहाँ पे मेरी एक पीडीएफ पड़ी है, मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। Now this PDF will be editable, right? ये देखिए, ये पूरा का पूरा एडिटेबल अवेलेबल है, ये आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं आसानी से। किसी भी पीडीएफ को आप आसानी से यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। Even there is a tools and you can go for batch PDF printing कर सकते हैं, बैच रीनेम भी कर सकते हैं और ढेर सारे यहाँ पे ऊपर ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। होम टैब में हम पीडीएफ के साथ क्या-क्या कर सकते हैं, एनोटेशन ऐड कर सकते हैं, पीडीएफ में हाईलाइट कर सकते हैं। जैसे मुझे पीडीएफ में कोई चीज़ हाईलाइट करनी है, so go and select the highlight colour and drag it over here, है ना, यू कैन हाईलाइट इट, जो भी आपको हाईलाइट करना है, राइट। इस तरह से हाईलाइटर यूज़ कर सकते हैं, सिग्नेचर यूज़ कर सकते हैं आप। ढेर सारी चीज़ें उन्होंने ऑलरेडी अवेलेबल करके दी है। एडिट में जाओ, एडिट करना है पीडीएफ को तो एडिट करो, कमेंट करो, पीडीएफ को एनोटेशन ऐड करना है, कुछ कॉल आउट ऐड करना है, रेक्टेंगल यहाँ पे ड्रॉ करना है तो रेक्टेंगल ऐसा लेके आप इसे ड्रॉ कर सकते हैं। कुछ चीज़ें आप ऐसे हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप हाईलाइट कर सकते हैं। तो ऐसे ढेर सारी चीज़ें हैं that you can go and check it out guys right now. यहाँ पे आप कन्वर्ट देख सकते हैं पेज ऑप्शन से, जहाँ पे आपको ऊपर ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है and it is paid features like PDF to Word है, ये पेड फीचर्स अवेलेबल है। यहाँ पे कन्वर्ट है, पेज है, फिल एंड साइन ऑप्शन है एंड प्रोटेक्ट ऑप्शंस भी, पीडीएफ को आप प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। कुछ फ्री फीचर्स अवेलेबल है, कुछ पेड फीचर्स अवेलेबल है, but document, spreadsheet and presentation normally यहाँ पे ज़्यादातर उन्होंने फ्री एक्सेस करने के लिए ही रखे। तो चलिए डॉक्यूमेंट, शीट, स्लाइड्स, पीडीएफ हमने जान लिया। अब WPS Office में जो एआई फीचर है वो हम जानने वाले हैं। सबसे पहले एआई राइटर के बारे में जानते हैं। इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, जैसे मैं क्लिक करूँगा मैं डॉक्यूमेंट के अंदर आ जाऊँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं start writing with WPS AI. यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे कुछ पॉपअप आपको दिखाई दे रहा है, वो आपको पूछ रहा है कि आप क्या लिखना चाहते हैं। आप ब्रेनस्टॉर्म लिखना चाहते हैं, प्रोज एंड कॉन्स की लिस्ट लिखना चाहते हैं, आउटलाइन लिखना चाहते हैं, सोशल मीडिया पोस्ट लिखना चाहते हैं, ब्लॉग पोस्ट एंड ढेर सारे और भी चीज़ें आप देखेंगे यहाँ पे, ढेर सारी चीज़ें, राइट। तो अब मैं लिखना चाहता हूँ यहाँ पे सबसे पहले प्रोज एंड कॉन्स लिस्ट। तो मैं प्रोज एंड कॉन्स लिस्ट पे क्लिक करूंगा। जैसे मैंने क्लिक किया, write a pros and cons list about मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूज ऑफ Mobile phones, राइट। तो Mobile फ़ोन जो हम यूज़ करते हैं उसके प्रोज एंड कॉन्स मुझे बताओ। मैं एआई को बता रहा हूँ, मुझे कंटेंट यहाँ पे लिखने हैं। मैं अभी गूगल पे जाके नहीं सर्च करूँगा, गूगल पे जाके सर्च करूँगा तो गूगल एक किसी ने लिखा हुआ कंटेंट देगा, लेकिन एआई यहाँ पे खुद कंटेंट जनरेट करेगा, राइट। यहाँ पे ये जनरेटिव आंसर है, प्रोज एंड कॉन्स आपको दिखाई दे रहा है, राइट। अब अगर आपको लगता है कि यार ये ठीक ठाक है, बढ़िया दे रहा है, तो आप इसे कंटिन्यू कीजिए या फिर आप रीराइट कर सकते हैं, ये दोबारा प्रोज एंड कॉन्स लिखिएगा, राइट। अगर आप यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं, दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे कंटिन्यू बटन, तो और यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स में से कॉन्स लिखने की यहाँ पे वो कोशिश करेगा, प्रोज एंड कॉन्स दोनों भी लिख के देगा आपको, राइट। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे और उसने प्रोज एंड कॉन्स आपको दे दिए, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं और इसे आप डायरेक्टली एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो एक्सेप्ट होगा, डिस्कार्ड करेंगे तो ये चला जाएगा, हट जाएगा। Start writing with W P S A I पे क्लिक करें दोबारा और यहाँ पे नीचे ढेर सारे ऑप्शन है। सोशल मीडिया पोस्ट लिखना चाहते हैं, चलो सोशल मीडिया पोस्ट मैं लिखना चाहता हूँ इंडियन कल्चर के ऊपर, तो मैंने इंडियन कल्चर आगे लिख दिया, right. Write a social media post about Indian culture, India culture या Indian culture whatever, right. You can write like this and आपको यहाँ पे मिल रहा है एक सोशल मीडिया पोस्ट। क्या बात है। अगर आपको लगता है कि यार ये नहीं अच्छा तो रीराइट बटन पे क्लिक करो, वो फिर से सोचेगा आपके लिए और कुछ अलग लिख के देगा इस बार, राइट। हमेशा यहाँ पे नया आंसर जनरेट होता है, ये जनरेटिव है। एआई क्या आंसर देता है आपको पता ही, ऑलरेडी जनरेटिव आंसर देता है। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही है। एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करती है ये एक्सेप्ट होगा, डिस्कार्ड मैं फिलहाल कर रहा हूँ, आप इसे कंटिन्यू करके और भी जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे इतना ही नहीं, सपोज मुझे कोई रिक्रूटमेंट ईमेल लिखना है, रिक्रूटमेंट ईमेल, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और राइट अ रिक्रूटमेंट ईमेल, मैं सपोज डेटा एनालिस्ट को हायर करना चाहता हूँ, सो फॉर डेटा एनालिस्ट ऐसा लिख सकते हैं आप, for data analyst job, right, analyst job, right. तो मैं हायर करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली वो लेटर लिखूंगा, या फिर मैं जॉब के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ तो जॉब डिस्क्रिप्शन का भी लेटर आप यहाँ पे लिख सकते हैं। पूरा पूरा चीज़ें यहाँ पे आपके लिए रेडीमेड अवेलेबल है, बस क्लिक करना है, आगे आपको आपका सब्जेक्ट लिख देना है। जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद कुछ ही सेकेंड्स में आंसर जनरेट होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं, dear candidate, we are excited to inform you that we are currently seeking a skill data analyst to join our team, right. Company का नाम वगैरह दे दो, यहाँ पे उन्होंने दिया है, यहाँ पे भी कैंडिडेट का नाम दे सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे दी है, हायरिंग मैनेजर नेम आप यहाँ पे दे सकते हैं, एक्सेप्ट कीजिए। तो इस तरह से एआई राइटिंग यहाँ पे काम करता है दोस्तों, इंटरेस्टिंग है। फिलहाल मैं इसे एक्सेप्ट कर देता हूँ। राइटिंग के अलावा और क्या कर सकता है ये मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये पैराग्राफ बड़ा लिखा गया है, यहाँ पे बहुत बड़ा पैराग्राफ है, ऐसा एग्जांपल ले लो और इसकी समरी आपको चाहिए तो इसे सेलेक्ट करो और यहाँ पे सेलेक्ट करते ही ये देखिए आप यहाँ पे डब्ल्यू पी एस ऑप्शन आपको दिखाई देगा। जैसे ही आप इसे सेलेक्ट करते हो यहाँ पे एक पॉपअप आएगा, या फिर आप राइट क्लिक करोगे तो भी चलेगा, उसमें आपको यहाँ पे W P S A I option मिलेगा। क्लिक करते ही यहाँ पे कुछ ऑप्शंस ओपन हो रहे हैं जिसमें समराइज, ये पैराग्राफ को आप समराइज कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसका फॉर्मेटिंग चेंज कर सकते हैं, कंटिन्यू राइटिंग भी कर सकते हैं। इस पैराग्राफ में कुछ और एडिशन करना है तो ऐसे कंटेंट और लिखने हैं तो इसे कंटिन्यू राइटिंग कर सकते हैं। इसका राइटिंग इंप्रूव करना है तो इंप्रूव राइटिंग कर सकते हैं, मेक लॉन्गर इसको बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, मेक शॉर्टर। तो ये एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन यहाँ पे दिया है। तो आप जो करना चाहते हैं, एक्सप्लेन करना चाहते हैं, चेंज फॉर्मेट करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ भाई इसे कंटिन्यू राइटिंग करूँ, राइट। तो मैं कंटिन्यू राइटिंग करता हूँ और इसे थोड़ा सा इस पैराग्राफ को यहाँ पे देखता हूँ कि क्या क्या और पॉइंट्स यहाँ पे वो ऐड कर सकता है। तो यहाँ पे आपको और भी पॉइंट्स वो ला के दे रहा है। और आप चाहते हैं कि भाई इस पॉइंट को अभी उस जगह पे रिप्लेस करना है तो रिप्लेस बटन पे क्लिक कीजिए या डिस्कार्ड बटन पे क्लिक कीजिए। तो मैं यहाँ पे रिप्लेस करता हूँ तो वो पॉइंट्स हट गए और नए पॉइंट्स ऐड हो गए। क्या बात है, राइट। तो ये जो बेसिकली किया ना मैंने अभी, ये सब बेसिकली एआई की मदद से हो रहा है। आपको बस पैराग्राफ को सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिएगा, डब्ल्यू पी एस ए आई पे क्लिक कीजिएगा, समरी निकालना चाहते हो, एक्सप्लेन करना चाहते हो, जो भी करना है आप एक ट्राई कीजिए। मैंने एक ऑप्शन आपको दिखा दिया है। इस तरह से एआई की मदद से आप अपना काम आसान कर सकते हैं, घंटों का काम मिनटों में नहीं सेकेंड्स में कर सकते हैं। बट रिमेंबर एआई फीचर्स जो अवेलेबल रहेंगे इनके पेड वर्जन में अवेलेबल रहेंगे, फ्री में कुछ आपको ट्रायल के लिए मिलेंगे यहाँ पे गाइज। इसके अलावा दोबारा मैं होम पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको एआई पीडीएफ रीडर दिखा रहा हूँ। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे पीडीएफ एडिटर बेसिकली ओपन हो जाता है। अब इस पीडीएफ एडिटर में मैं मेरी एक पीडीएफ फाइल अपनी ओपन कर लेता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, इस पीडीएफ एडिटर में अपनी एक फाइल ओपन करता हूँ। तो मैं यहाँ पे मेनू में जा रहा हूँ, ओपन में जा रहा हूँ और मेरी एम्प्लॉय डेटा नाम की एक फाइल यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक एम्प्लॉय डेटा की फाइल है जिसमें employee ID, name, age, gender, position और सैलरी है। अब देखिए इस पे मैं काम करता हूँ एआई के साथ। कैसे? मैं डब्ल्यू पी एस ए आई ऊपर ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे राइट टॉप कॉर्नर में, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे मैं क्लिक करूँगा एक राइट साइड में आपको पेन नजर आ रहा है। अब इस टास्क पेन के अंदर मैं अपलोड बटन पे पहले क्लिक करूँगा। ये जो पीडीएफ है मेरी अपलोड होगी एनालाइज के लिए। बेसिकली इस डेटा के ऊपर मैं कुछ एनालाइज करना चाहता हूँ, कुछ डेटा के इनसाइट निकालना चाहता हूँ, लेकिन उस इनसाइट निकालने के लिए पहले इस पीडीएफ को मुझे अपलोड करना पड़ेगा। मैं इस पीडीएफ को अपलोड कर रहा हूँ। ऑलरेडी ये पीडीएफ अपलोड है, मैंने पहले किया है क्लाउड पे, लेकिन फिर भी मैं इसे दोबारा अपलोड कर रहा हूँ और रिप्लेस कर रहा हूँ। ओके, मैंने इसे ट्रायल पहले किया था तो वो अपलोड थी। तो यहाँ पे अपलोड करने के बाद, पीडीएफ अपलोड करने के बाद यहाँ पे कुछ सेकंड्स वो लेगा और इस डेटा को एनालाइज करेगा और आपको कुछ इनसाइट निकाल के देगा। देखिए इस डेटा के ऊपर इनसाइट निकालने के लिए इस फाइल को आपको एक्सेल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर एक्सेल में जाकर उसमें फॉर्मूला लगाओ, पिवट टेबल लगाओ, ये सारी चीज़ें यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके पास है डब्ल्यू पी एस का ए आई। ये यहाँ पे आपके पीडीएफ फाइल को रीड करा और रीड करते ही उसने कुछ इनसाइट निकाल के भी दे दिए हैं। Let me zoom it guys, let me zoom it. The highest salary in the table is dollar one eighty four five five one, right? Earned by Scott Williamson who works as a product manager. उसने पूरा इनसाइट बताया कि भाई प्रोडक्ट मैनेजर है वो और उसकी highest salary product manager William जो है विलियमसन, सॉरी स्कॉट विलियमसन देखते हैं और प्रोडक्ट मैनेजर यहाँ पे आपको दिखाई देगा वो वन लाख एटी फोर, ये दिखाई दे रहा है डॉलर। ये रहा प्रोडक्ट मैनेजर, राइट, ये रहा Scott Williamson, high salary, right, यहाँ पे दिखा रहा है। ये पहला इंसाइट है, इसको आपको कॉपी करना है तो कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे दूसरा इंसाइट आपको दिखाई दे रहा है, there are more female employees, 11 दिखाई दे रहा है, 11 फीमेल इंप्लॉइज है then male employees. Male employees कितने, 8 है, तो आपको यहाँ पे मेल कितने फीमेल कितने मिल गया, राइट। नेक्स्ट इंसाइट देखिए, the youngest employ is, youngest employ का नाम भी आ चुका है, मार्टिन है, दिखाई दे रहा है, उस, उस, उनका एज कितना है, 26 एज है। तो यहाँ पे एज वाइज उसने एनालिसिस किया और वो कौन से, अ, पर्टिकुलर पोजीशन पे है वो भी दिखा रहा है, मतलब पोजीशन या डिपार्टमेंट जो भी है। The oldest employ is, ओल्डेस्ट एम्प्लॉय का नाम दिया है और उनका एज भी दिया है 59 ईयर्स, इनको तो रिटायर होना चाहिए, right. The most common position in the table is sales, जो रिपीटेड है पोजीशन वो सेल्स आपको दिखाई दे रही है with 5 employees working in that department. तो ये जो इनसाइट मिल रहे हैं ना, ये काफ़ी कमाल के इनसाइट है गाइस। इनको निकालने के लिए लगभग आपको एक आधा से एक घंटा या दो घंटा भी खर्च करने पड़ सकते हैं अगर आपको एक्सेल फार्मूलाज वगैरह अच्छे से नहीं आते। तो यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है बेसिकली, यहाँ पे बस आपको फाइल देना है और वो इनसाइट निकाल के देगा, है ना। कमाल का एआई है दोस्तों। और इसके अलावा इनके और भी एआई फीचर्स अवेलेबल है जो कि मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि मोर विथ WPS AI जो कि जल्दी ही लॉन्च होने वाले हैं। जैसे आप डॉक्यूमेंट रीडर का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, आप स्नैप रीडर का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे डेटा के इनसाइट निकालने के लिए भी यहाँ पे हेल्प करने वाला है। ये इस तरह के चार्ट्स, ग्राफिक्स, इस तरह के केपीआई इंडिकेटर्स भी आप यहाँ पे निकाल सकते हैं आपके डेटा के अंदर से। इवन स्लाइड मास्टर के अंदर भी आपको मिलने वाले बहुत सारे ऑप्शंस। तो ये सारे एआई फीचर्स इनके लॉन्च होने वाले हैं, तो ज़रूर आप इसे चेकआउट कीजिएगा गाइज।
तो मैं रिकमेंड करूंगा कि भाई अगर आपके पास Microsoft Office नहीं चल रहा है, Microsoft Office पेड नहीं खरीदना चाहते आप, तो गो फॉर दिस, राइट। इसमें आपको सारी चीज़ें मिलने वाली है। इवन अगर आप इसके पेड फीचर्स की तरफ भी जाते हो तो वो कम फीस में, मार्केट के कंपेयर में बहुत ही कम फीस में आपकी इसके पेड फीचर्स भी काफ़ी इंटरेस्टिंग मिलने वाले हैं। तो WPS Office आज ही डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Bye bye.